किसान मित्रों नमस्कार। किसान मित्रों, आज हम इस video के माध्यम से जानने वाले हैं पोटास के विषय में कि पोटास की कितनी अहम महत्वपूर्ण भूमिका रहती है आपकी गेहूं की फसल में, और गेहूं की फसल में डालने पोटास डालने से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे और पोटास कितने प्रकार से होते हैं और नहीं डालने से नुकसान क्या-क्या होता है और इसको कब डालना है, ये सारी जानकारियाँ जो हैं इस video के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। तो आप video के लास्ट तक बने रहेंगे, जिससे हम आपको इस video के माध्यम से संपूर्ण जानकारी आपको जो है दे पाएंगे। और अगर कोई भी अगर आपको हमसे और भी अगर जानकारी चाहिए तो आप हमें फ़ोन के माध्यम से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा फ़ोन नंबर मिल जाएगा, व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, तो आप फ़ोन के माध्यम से भी हमसे जो है आ, कोई भी जानकारी ले सकते हैं। कोई भी खेती के विषय में आप हम आपको संपूर्ण जानकारी फ़ोन के माध्यम से भी हम आपको जो है देने के लिए तैयार हैं। और कोई सुझाव हो, कोई शिकायत हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमें जो है आप बता सकते हैं। किसान मित्रों, तो video शुरू करने के पहले आप सभी लोगों का आपके अपने channel kisan sammradhi jeevan में हार्दिक वंदन और अभिनंदन है। और चलिए हम video शुरू करते हैं। और video शुरू करने के पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपके अपने channel kisan sammradhi jeevan को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और अगर ये video अगर लास्ट तक आपको अच्छी लगे तो video को ज़रूर लाइक करिए और video को अन्य किसानों तक भी शेयर करिए, जिससे आपके माध्यम से अन्य किसानों को भी यह जानकारी मिल सके और यह जानकारी के माध्यम से और अन्य किसानों को भी यह जानकारी भेज सकें। तो किसान मित्रों, आप video जो है ज़रूर आप शुरू करें, आप शेयर करिए आप जो है। चलिए हम शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं पोटास के विषय में। किसान मित्रों, अभी गेहूं की स्थिति क्या है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी जो है आ, हवा जो है बहुत तेज़ चलने लगी है, गरम-गरम हवा चलने लगी है। और गेहूं की स्थिति अभी क्या है कि गेहूं अभी जो है गभोट की अवस्था से ऊपर आ गई है, कहीं-कहीं गभोट में है, कहीं-कहीं 15 से 20% बालियां निकल चुकी हैं, कहीं 30 से 40% बालियां निकल चुकी हैं और कहीं-कहीं जो है 100% बालियां निकल चुकी हैं। इस अवस्था में अभी हम देख रहे हैं कि गेहूं की फसल चल रही है। और इस अवस्था में जो है जब हमारी जो गेहूं की अवस्था जो है अभी जो गभोट की अवस्था के ऊपर की अवस्था हो, यानी जब बालियां निकल रही हों या कि 15 से 20% बालियां निकल गई हों, उस समय हमें जो है कौन सा खाद देना चाहिए और कौन सा खाद देने से हमें फ़ायदा होगा और नहीं अगर देंगे तो क्या-क्या नुकसान होगा, हम इस video के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो अभी अगर आपकी गेहूं की फसल में जो है बालियां 25 से 30% निकल गई हों तो मेरे किसान मित्रों अभी जो है पोटास का जो है बहुत ही अहम महत्वपूर्ण भूमिका होती होगी आपकी गेहूं की फसल के लिए, क्योंकि प्राथमिक पोषक तत्व में पोटास की बहुत ही अहम महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
पोटास आपका दो प्रकार का आता है, एक तो जो एक तो म्यूरेट ऑफ पोटास होता है साठ परसेंट वाला, और दूसरा जो होता है जिसको हम फोलियर स्प्रे के माध्यम से हम फसल में देते हैं, वो आपको जो है Npk 00 50, जिसमें जो है सल्फेट की मात्रा भी रहती है। तो अगर आपकी गेहूं की फसल जो है अभी गभोट की अवस्था से ऊपर आ गई हो, गभोट की अवस्था में चल रही हो, अगर आप लास्ट पानी दे रहे हो और बालियां 25 से 30 परसेंट निकल आई हो, तो उसमें जो है आपको जो है म्यूरेट ऑफ पोटास जो है आप 20 से 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप जो है आप छिड़काव बिखेर सकते हैं, आप बिखराव के माध्यम से आप दे सकते हैं, तो आपकी फसल जो है बहुत ही बढ़िया आपकी फसल आएगी। अगर आप मान लीजिए बिखराव के माध्यम से नहीं देना चाहते हैं, अगर आप स्प्रे के माध्यम से देना चाहते हैं, तो Npk 00 50, N P K zero zero पचास potassium sulphate, इसमें सल्फर की भी मात्रा रहेगी, सल्फेट की भी मात्रा रहेगी, तो आप जो है Npk 00 50 का जो है स्प्रे के माध्यम से भी अगर आप जो है अपनी गेहूं की फसल में देंगे तो आपकी गेहूं की फसल बहुत बढ़िया बेजोड़ आएगी। और इसके साथ साथ अगर आप स्प्रे के माध्यम से आप पोटास दे रहे हैं तो आप इसके साथ साथ एक चीज़ और मिला सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट वाला जो है आप बोरान आप मिला सकते हैं स्प्रे के माध्यम से। दोनों को कॉम्बिनेशन करके दोनों को मिला के स्प्रे करेंगे तो आपकी फसल जो है बहुत ही बढ़िया आएगी, बहुत ही अच्छा विकास होगा। किसान मित्रों, अब हम जान लेते हैं, डोज जान लेते हैं कि अगर इसको डालना है तो आपको कितना डोज आपको यूज करना है। अगर आप बिखराव विधि से यूज करते हैं, साठ परसेंट वाला पोटास म्यूरेट ऑफ पोटास डालते हैं तो आप जो है बीस से पच्चीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से डालना है। अगर आप स्प्रे के माध्यम से अगर आप दे रहे हैं N P K zero zero पटा N P K zero zero पचास potassium sulphate, तो इसको आपको जो है एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको स्प्रे करना है। एक सौ तीस से लेकर एक सौ पचास लीटर पानी के हिसाब से आपको जो है स्प्रे करना है। और इसमें जो है आपको सौ ग्राम आपको बोरान भी आप मिला के जो है ट्वेंटी परसेंट वाला आप प्रयोग करेंगे तो बहुत ही बढ़िया होगी। अब हम जान लेते हैं किसान मित्रों कि इसको नहीं डालने से आपके क्या नुकसान है और क्या फ़ायदे हैं। जैसा कि मैंने पहले आपको बता चुका हूं कि अगर आप नहीं डालते हैं गेहूं की फसल में तो जबकि आप सारे पोषक तत्व तो दे चुके होते हैं, अगर आप पोटास नहीं डालते हैं तो आपका दाना जो है पीचा हो जाएगा, दाना कमज़ोर पड़ जाएगा, दाना जो है तंदुरुस्त नहीं होगा, दाना जो है पतला हो जाएगा। आप इसका रिजल्ट देखते हैं कि अगर आप नहीं डालते हैं तो जब आप थ्रेसिंग करते हैं तो थ्रेसिंग के समय जो है भूसे में जो है बहुत सारा दाना जो है भूसे के साथ आपका चला जाता है, क्योंकि वो दाना पतला होता है और पतला होने से, बहुत कमज़ोर होने से वो जो है वो हवा में जो है उड़ जाता है। वो होता है केवल पोटेशियम की कमी से होता है, पोटास की कमी से होता है। तो दाना सबसे पहला चीज़ तो दाना कमज़ोर पड़ जाता है। और दूसरा नुकसान क्या होता है नहीं डालने से, आप देखते हैं कि थोड़ी भी हवा चलती है तो गेहूं की फसल जो है गिर जाती है, क्योंकि नीचे जड़ का विकास अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है, गेहूं की फसल गिर जाती है। तो इस वजह से जो है आपका बहुत भारी मात्रा में आपका नुकसान होता है। तो किसान मित्रों, अगर आप जो है potassium sulphate या कि पोटास आप डालते हैं तो आपको फ़ायदा क्या-क्या होने वाला है, हम आपके फ़ायदों के विषय में बात करेंगे। सबसे पहला चीज़ तो जो है potassium sulphate जो है फसल में दो बार डाला जाता है। एक तो आप जो है बोनी के समय डाल देते हैं, तो बोनी के समय डाल देते हैं तो फसल आपकी मजबूत तंदुरुस्त हो जाती है, आप फसल में बेजोड़ विकास होता है, जड़ का अच्छा विकास होता है। अब दोबारा हम जो है इसको डालते हैं गभोट के समय, या कि जो है गभोट के बाद जो है जब बालियाँ पच्चीस परसेंट निकल आती तो स्प्रे के माध्यम से देते हैं। तो इसको डालने से क्या होगा कि आपकी सबसे पहला बालियाँ आपकी मोटी होंगी, बालियाँ आपकी मजबूत होंगी, बालियों में दाना का भराव बहुत ज़्यादा होगा। और ख़ास करके इसमें अगर आप जो है साथ में बोरान डाल देते हैं तो दाना का भराव बहुत ज़्यादा होगा, पूरे दाना जो है पूचे नहीं होंगे, पूरे दाना बिल्कुल पुष्ट हो जाएंगे, दाना बहुत बोल्ड दाना आएगा, दाना बहुत मोटा होगा, बालियां जो है बिल्कुल पूरी मोटी हो जाएंगी और दानों से पूरी जो है बालियां भर जाएंगी। और मेन चीज़ क्या होगा कि दाना में जो पोचापन होता है पोचापन नहीं होगा, दाना बहुत ही मजबूत होगा। और एक बड़ा काम होगा किसान मित्रों कि जो है दाने में शाइनिंग चमक बहुत ज़्यादा होगी, शाइनिंग चमक बहुत अच्छी आएगी, बेहतरीन शाइनिंग आएगी। बेहतरीन शाइनिंग आने से मार्केट वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि मार्केट में क्या होता है, मार्केट में ये देखा जाता है कि फसल गेहूं में आपका जो है शाइनिंग है कि नहीं है, तो इसमें शाइनिंग बहुत अच्छा आएगी और वजन में बहुत वजन आएगा, तो आपका जो है वजन भी बढ़ जाएगा, शाइनिंग भी बढ़ जाएगी, जिससे मार्केट वैल्यू इसकी बढ़ जाएगी, मार्केट में आपको इसका ज़्यादा रेट मिलेगा। और बड़ा काम क्या होगा कि आपकी फसल गिरने से बच जाएगी। आप देखते हैं थोड़ी हवा चलने से जो है फसल गिर जाती है और फसल जल्दी सूख जाती है, फसल में हरापन, फसल अच्छी तरीके से पक नहीं पाती है और पकने के पहले ही सूखने लगती है, ठीक है ना। तो जब इसमें potassium sulphate आप डालेंगे ना तो फसल में हरापन रहेगा और फसल अच्छी बेजोड़ अच्छे तरीके से पकेगी पूरा जो है। और अगर आ, आपका जो है हल्का हवा भी चलने से जो है गेहूं की फसल गिरेगी नहीं, क्योंकि गिर जाने से फसल में बहुत भारी मात्रा में नुकसान होता है। तो किसान मित्रों, अगर आप potassium sulphate का स्प्रे करते हैं कि आप पोटास नीचे डालते हैं तो आपकी फसल गिरेगी नहीं और फसल का बहुत ही बढ़िया विकास होगा। किसान मित्रों, ये video अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे video को लाइक करिए और video को अन्य किसानों तक भी शेयर करिए, जिससे आपके माध्यम से अन्य किसानों को भी अच्छी से अच्छी हम जानकारी जो है प्रदान कर सकें, जिससे किसान बहुत बेहतरीन और बहुत अच्छी खेती कर सकें। और कोई भी अगर शिकायत सुझाव है तो हमें कमेंट्स के माध्यम से आप जानकारी दे सकते हैं। कोई चीज़ अगर आपको पूछना है तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमें पूछ सकते हैं और फ़ोन लगा के भी हमको आप पूछ सकते हैं। फ़ोन के माध्यम से भी हम आपको पूरी जानकारी देने के लिए तैयार हैं। और आप व्हाट्सएप के माध्यम से भी हमसे जो भी जानकारी चाहें तो आप ले सकते हैं। किसान मित्रों, video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।